हेलो फ्रेंड्स, बाल विकास के अपने लास्ट वीडियो में हमने थार्नडाइक ने जो भी मुख्य नियम दिए थे, जो भी गौण नियम दिए थे, उनके बारे में पढ़ा था। आज की वीडियो में हम बात करेंगे अधिगम के सिद्धांत की, कि अधिगम के सिद्धांत कितने होते हैं, किस प्रकार से इन्हें बांटा गया है, ठीक है, उनके बारे में हम जान लेते हैं। सीखने के सिद्धांतों को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है, पहले व्यवहारवादी सिद्धांत और दूसरे संज्ञानात्मक सिद्धांत। ठीक है, ये चीज़ याद रखना कि जो सीखने का सिद्धांत होता है उसे हमने कितने भागों में बांट रखा है, तो दो भागों में बांट रखा है। पहला है व्यवहारवादी सिद्धांत और दूसरा है संज्ञानात्मक सिद्धांत। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए अच्छे से पढ़ लेना है इसे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे व्यवहारवादी सिद्धांत की कि व्यवहारवादी सिद्धांत में क्या होता है। इसे अधिगम का संबंधवादी सिद्धांत भी कहते हैं। इस वर्ग के सिद्धांत मुख्यतः उद्दीपक व अनुक्रिया के मध्य संबंध बनाने को लेकर स्पष्ट किए जाते हैं। इसमें मुख्यतः थार्नडाइक, पावलोव, स्किनर, गुथरी जैसे मनोवैज्ञानिक आते हैं। ठीक है, अगर हम व्यवहारवादी सिद्धांत की बात करें कि इसमें व्यक्ति कैसे सीखता है, क्योंकि ये सीखने का सिद्धांत है तो बात तो हम उसी की करेंगे कि कैसे व्यक्ति सीख रहा है। तो इस सिद्धांत को हम लोग संबंधवादी सिद्धांत भी कहते हैं। क्यों कहते हैं संबंधवादी सिद्धांत? क्योंकि इसमें संबंध बनाते हैं, उसके माध्यम से हम चीज़ों को सीखते हैं। ठीक है, दो चीज़ों के मध्य में कोई संबंध स्थापित करेंगे, उसके बाद हम किसी चीज़ को सीख पाएंगे। ठीक है, तो इस वर्ग का सिद्धांत मुख्यतः उद्दीपक व अनुक्रिया के मध्य संबंध बनाने को लेकर स्पष्ट किया जाता है। मतलब कोई चीज़ ऐसी होगी जो आपको उकसा रही होगी, इसके बाद वो चीज़ आप करने को तैयार रहेंगे। जैसे क्या कि आपको भूख लग रही है, लेकिन क्या है कि आपने भोजन देख लिया तो भोजन जो है वो आपको आकर्षित कर रहा है कि आप उसे खा लें। ठीक है, तो ये क्या संबंध बन रहा है। तो ये कहता है आपका व्यवहारवादी सिद्धांत कि इस अधिगम का, इस अधिगम को संबंधवादी सिद्धांत भी कहते हैं। इस वर्ग के सिद्धांत मुख्यतः उद्दीपक व अनुक्रिया के मध्य संबंध बनाने को लेकर स्पष्ट किए जाते हैं। इसमें कौन-कौन से मनोवैज्ञानिक आ जाते हैं जिन्होंने व्यवहारवादी सिद्धांत को समर्थन दिया है, तो इसमें थार्नडाइक हैं, पावलोव हैं, स्किनर हैं, हॉल हैं, गुथरी हैं, ये सारे मनोवैज्ञानिक इसमें आते हैं, व्यवहारवादी सिद्धांत में आते हैं। ठीक है, ये इसका समर्थन करते थे। फिर दूसरे आते हैं आपके संज्ञानात्मक सिद्धांत। संज्ञानात्मक से मतलब होता है दिमाग लगाने वाला, ठीक है, जिसमें हम लोग थोड़ा दिमाग का यूज़ करते हैं। मानसिक गतिविधियां जैसे कल्पना, स्मरण, सृजन आदि को जानना ही संज्ञानात्मक कहलाता है। ठीक है, तो जितनी भी मानसिक गतिविधियां होती है जिसमें हम लोग दिमाग लगाते हैं, सोचते हैं, इस चीज़ों को समझते हैं, तो जैसे कि कल्पना करना, स्मरण करना, सृजन करना, ठीक है, क्रिएटिविटी, इन सभी आदि को जानना क्या कहलाता है, संज्ञानात्मक कहलाता है। तो जो दिमाग लगाने वाले होते हैं वो संज्ञानात्मकवादी से मनोवैज्ञानिक कहलाएंगे। ठीक है, इन्होंने इस चीज़ का समर्थन किया कि कोई भी चीज़ आप सीख रहे हैं तो वो कोई ना कोई मानसिक गतिविधि उसमें शामिल होती है, जब तभी आप कोई चीज़ को सीख पाते हैं। ठीक है, तो ये संज्ञानात्मकवादी जो मनोवैज्ञानिक थे उन्होंने कहा था। अब इसमें कौन से मनोवैज्ञानिक आते हैं जिसने संज्ञानवादी जो सिद्धांत है इसका समर्थन किया, तो इसमें जीन पियाजे आपको देखने को मिल जाएंगे, वाइगोत्स्की देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये जो है वो संज्ञानवादी सिद्धांत को समर्थन करते थे। ठीक है, तो हमने क्या जाना सबसे पहले कि अधिगम के सिद्धांत है हमने दो भागों में बांट रखा है, पहला व्यवहारवादी सिद्धांत और दूसरा संज्ञानात्मक सिद्धांत। व्यवहारवादी सिद्धांत में क्या है कि इसमें हम संबंध स्थापित करते हैं, ठीक है, उद्दीपक व अनुक्रिया के मध्य में कोई संबंध स्थापित होता है, इसके बाद हम चीज़ों को सीख पाते हैं, ठीक है, ये व्यवहारवादी सिद्धांत कहता था। इसे हम लोग संबंधवादी सिद्धांत भी कहते हैं। और इस वर्ग के सिद्धांत मुख्यतः जो होते हैं वो उद्दीपक व अनुक्रिया के मध्य संबंध स्थापित करने को स्पष्ट किए जाते हैं। इसमें कौन कौन से मनोवैज्ञानिक आ जाते हैं, तो इसमें थार्नडाइक, पावलोव, स्किनर, हॉल, गुथरी, ये सारे मनोवैज्ञानिक इसका समर्थन करते हैं। अगर हम बात करें संज्ञानात्मक सिद्धांत की, तो ये सिद्धांत ये कहता है कि आप कोई भी चीज़ तभी सीख सकते हैं जब उसमें कोई ना कोई मानसिक गतिविधि शामिल होगी, जैसे कि कल्पना, तर्क, चिंतन, स्मरण, सृजन आदि, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये सब जानना ही संज्ञानात्मक कहलाता है। और इसके जो समर्थक थे वो कौन थे, तो जीन पियाजे थे, वाइगोत्स्की थे, ये सारे इसके समर्थक थे। अब व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिकों में सबसे पहले हम जानेंगे थार्नडाइक को। थार्नडाइक का प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, ये चीज़ याद रखना कि ये सिद्धांत की बात हो रही है, सीखने के सिद्धांत की। इससे पहले जो हमने पढ़े थे वो सीखने के नियम थे जो थार्नडाइक ने दिए थे। अगर सीखने के नियम पूछे जाए थार्नडाइक के, तो आपको जो पहले पढ़ाया वही लिखना है आपको। कौन कौन से सिद्धांत थे मुख्य में, तो तत्परता का नियम आता था उसमें, ठीक है, और किसका आता था, अभ्यास का नियम आता था और प्रभाव का नियम आता था। तो नियम पूछे जाएंगे, मुख्य नियम या गौण नियम, तो आपको वो लिखने हैं, ठीक है। अगर सिद्धांत पूछा जाएगा थार्नडाइक का, तो आपको प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत लिखना है, ठीक है, क्योंकि ये दिया था थार्नडाइक ने। 2019 में ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। एडवर्ड थार्नडाइक अमेरिका के मनोवैज्ञानिक व शिक्षक थे, ठीक है। ये क्या थे, एक मनोवैज्ञानिक थे और एक टीचर थे। प्रथम, ये प्रथम मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने पशुओं पर प्रयोग किया, ठीक है। ये पहले मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने किस पर प्रयोग किया था, तो पशुओं के ऊपर प्रयोग किया था। इन्होंने कई सारी बुक्स लिखी हैं, एक एक नंबर में पूछ ली जाती हैं, टेट में भी इंपॉर्टेंट है और इसमें भी पूछ ली जाएगी कि एजुकेशनल साइकोलॉजी किसने लिखी, तो थार्नडाइक ने लिखी थी। एनिमल इंटेलिजेंस क्यों किसने लिखी थी, तो थार्नडाइक ने लिखी थी, क्योंकि सबसे पहले प्रयोग इन्होंने किया था जानवरों के ऊपर। उसके बाद साइकोलॉजी ऑफ लर्निंग ये किसने लिखी है, तो ये भी थार्नडाइक की बुक है, ठीक है। तो तीन बुक लिखी थी इन्होंने, कौन कौन सी, educational psychology, the animal intelligence और the psycho of learning, sorry the psychology of learning, ठीक है। तो ये तीन पुस्तक जो है वो इन्होंने लिखी थी। शिक्षा मनोविज्ञान के जनक किसे कहा जाता है, तो थार्नडाइक को कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक नंबर में कई बार पूछा गया है, टेट में भी, ठीक है, टेट में भी कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है कि शिक्षा मनोविज्ञान के जनक किसे कहा जाता है, किसे माना जाता है, तो थार्नडाइक को शिक्षा मनोविज्ञान का जनक माना जाता है। इनका जो सिद्धांत है प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, इसे कई नामों से जाना जाता है, तो इसके नाम पूछ लिए जाते हैं, ठीक है, कि संबंधवाद का सिद्धांत किसने दिया, तो ऑप्शन में आपको चार देखने को मिलेंगे। तो थार्नडाइक का सिद्धांत है संबंधवाद का सिद्धांत, या पूछेगा उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत किसने दिया, तो ये भी थार्नडाइक का है। या इंग्लिश में लिख के आ जाएगा कि एस आर थ्योरी किसने दी, तो ये भी किसकी है, थार्नडाइक की है। आवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया, चयन का सिद्धांत किसने दिया, तो ये सारे किसके हैं, थार्नडाइक के हैं, ठीक है। तो इनका जो प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत है उसी के ये पांच नाम है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। एक तरीके से सिनोनिम्स कह सकते हैं, ठीक है। तो पांच नाम किसके हैं, एस आर थ्योरी के हैं, या हम कह सकते हैं प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत के हैं। इसे हम लोग संबंधवाद का सिद्धांत भी कहते हैं, उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं, एस आर थ्योरी भी कहते हैं, ठीक है। स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी से फुल फॉर्म है इसकी। आवृत्ति का सिद्धांत भी इसी को कहते हैं और चयन का सिद्धांत भी इसी को कहते हैं, ठीक है। तो नाम इसके याद रखना, क्योंकि अभी इतना इंपॉर्टेंट ना लगे, अभी तो एक दो पूछ लेगा, लेकिन टेट में आपको ये सारे याद रखने पड़ेंगे, तो अभी से अच्छे से याद कर लो।
ठीक है, तो इस सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो थार्नडाइक है इसके प्रतिपादक। इन्होंने प्रयोग किसके ऊपर किया था? तो बिल्ली के ऊपर प्रयोग किया था। और उद्दीपक क्या था? तो मछली या मांस का टुकड़ा जो था वो उद्दीपक था। ये चीज़ें हैं, 2022 में ये पूछा गया, 2016 में पूछा गया, तो ये इंपॉर्टेंट है। एक नंबर में पूछ लिया जाता है कि कौन से मनोवैज्ञानिक ने किस पशु के ऊपर प्रयोग किया था, कि चूहे के ऊपर प्रयोग किसने किया, तो स्किनर ने किया। बिल्ली के ऊपर प्रयोग किसने किया, तो थार्नडाइक ने किया। कुत्ते के ऊपर प्रयोग किसने किया, तो पावलोव ने किया। तो एक एक नंबर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये इस सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? थार्नडाइक थे, प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत के। तो प्रयोग इन्होंने किसके ऊपर किया? तो बिल्ली के ऊपर किया। और उद्दीपक क्या है? तो देखिए उद्दीपक ऐसी चीज होती है जो आपको उकसा देती है किसी चीज को करने के लिए। ठीक है, जैसे आपके सामने किसी ने टॉर्च की रोशनी मार दी अंधेरे में, ठीक है, तो आपकी आंखें बंद हो जाती हैं। तो यहाँ पर क्या है, टॉर्च क्या उद्दीपक है जो आपको क्रिया करने को मजबूर कर रही है। वैसे ही उद्दीपक क्या होता है, कोई चीज़ कार्य करने के लिए आपको उकसा देती है। ठीक है, तो यहाँ पर मछली या मांस का टुकड़ा जो है वो उद्दीपक का कार्य करेगा और इसके लिए रिस्पॉन्स कौन देगा? तो बिल्ली देगी, क्योंकि बिल्ली के ऊपर प्रयोग हो रहा है तो मछली का टुकड़ा या मांस का टुकड़ा उसे कुछ ना कुछ करने को मजबूर कर रहा होगा। ठीक है, तो क्लियर हो गया होगा आपको। अब देख लेते हैं उन्होंने क्या किया था। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि उद्दीपक किसे कहते हैं, स्टिमुलस किसे कहते हैं। वह वस्तु या स्थिति जो किसी कार्य को करने के लिए प्रेरित करे, जैसे भोजन, पानी या कोई लक्ष्य। ठीक है, तो उद्दीपक क्या होता है कि कोई भी वस्तु हो सकती है उद्दीपक, या कोई स्थिति हो सकती है जो आपको कोई ना कोई कार्य करने के लिए प्रेरित करती है, आपको मोटिवेट करती है कि आप ये चीज़ करो। ठीक है, जैसे क्या कि आपको भूख लग रही थी, भोजन आपने देख लिया तो आपको भूख लगने लग गई, तो यहाँ पे भोजन क्या हो जाएगा, उद्दीपक हो जाएगा। आपको प्यास लग रही है, आपने पानी देखा और प्यास बढ़ गई, तो ये क्या उद्दीपक हो जाएगा। या कोई लक्ष्य है आपको उसे पाना है, आप उसके लिए कार्य करते जा रहे हैं, तो वो लक्ष्य क्या हो जाएगा, उद्दीपक हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गया कि उद्दीपक किसे कहते हैं। अनुक्रिया किसे कहते हैं? उद्दीपक के अनुसार किया जाने वाले कार्य क्या कहलाता है, अनुक्रिया कहलाता है। ठीक है, आपने लक्ष्य आपको पता है, ठीक है, वो तो उद्दीपक है, अब उसके लिए आप जो भी कार्य कर रहे हैं वो क्या हो जाएगा, अनुक्रिया हो जाएगी। ये ठीक है, आपने भोजन देखा तो भोजन देखने के बाद आपके मुंह में जो लार आ रही है या जो भी चीज़ें हो रही है वो क्या है, वो अनुक्रिया है। ठीक है, तो अनुक्रिया क्या होती है, उद्दीपक के अनुसार किया जाने वाले कार्य क्या कहलाता है, अनुक्रिया कहलाता है। ठीक है, तो उद्दीपक भी क्लियर हो गया होगा। एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है कि उद्दीपक से आप क्या समझते हैं, तो आपको क्या लिखना है कि वह वस्तु या स्थिति जो किसी कार्य को करने के लिए प्रेरित करे उद्दीपक कहलाती है। जैसे भोजन है, पानी है, कोई लक्ष्य हो जाएगा। अनुक्रिया किसे कहते हैं, तो उद्दीपक के अनुसार किया जाने वाले कार्य क्या कहलाता है, अनुक्रिया कहलाता है। एक नंबर में पूछेगा तो आपको सीधा सीधा लिख देना है। अब थार्नडाइक का प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत कहता क्या है, तो इस सिद्धांत के अनुसार जब कोई जीव नई परिस्थितियों में रखा जाता है तो अनेक क्रियाएं करता है। ठीक है, अनेक क्रियाएं करता है, अनेक प्रयास करता है और असफल रहता है, मतलब कि फेल हो जाता है। जब बार बार जीव उन्हीं हालातों में रखा जाए तो उसे असफलताएं जो होती हैं वो कम हो जाती हैं, मतलब जो भी वो गलतियां कर रहा है वो थोड़ी कम हो जाती हैं, अर्थात जीव अलग अलग प्रयास एवं भूलों के माध्यम से ठीक करना सीख जाता है। ठीक है, तो क्लियर हो गया होगा कि ये कहना क्या चाह रहे हैं थार्नडाइक। थार्नडाइक ने कहा है कि मान लो कि कोई जीव है, उसे आप नई परिस्थिति में रख दें, ठीक है, नई कंडीशन में रख दें, तो वो क्या करेगा, अनेक तरीके की कोशिशें करेगा, ट्राई करेगा वहाँ से निकलने के लिए, बचने के लिए, ठीक है, बहुत सारी गलतियाँ करेगा। वो धीरे धीरे वो उन गलतियों से सीखेगा कि यार ये गलती पहले हो चुकी है, अब नहीं करनी है, ठीक है, फिर वो उनसे सीखने की कोशिश करेगा।
तो जब बहुत ज़्यादा वो गलतियों से सीखेगा तो धीरे-धीरे करके उसकी जो गलतियाँ हैं वो कम होती जाएंगी, कम होती जाएंगी और धीरे-धीरे करके वो कोई ना कोई रास्ता निकाल लेगा उस कंडीशन से बचने का, ठीक है, उस परिस्थिति से बचने की कैसे हम बच सकते हैं। अब जैसे क्या है कि अभी एक वीडियो वायरल हुई थी, उसमें क्या एक हाथी होता है, तो हाथी निकलने की कोशिश कर रहा है किसी बाड़े वगैरह से, तो उसमें क्या करंट लगा होता है, ठीक है, मतलब जो होती है रेलिंग वगैरह उसमें करंट होता है, तो वो पहले चेक करता है धीरे से, ठीक है, पैरों के माध्यम से चेक करता है कि इसमें करंट तो नहीं आ रहा है, ठीक है, क्योंकि उसे पहले कभी करंट लगा होगा, ठीक है, तो इसलिए वो चेक कर रहा था। जब उसे पता चल जाता है कि इसमें करंट नहीं है तो धीरे से वो निकल जाता है। तो यही होता है कि पहले हम लोग बहुत गलतियाँ करते हैं किसी चीज़ से निकलने के लिए परिस्थिति में, ठीक है, बहुत ट्राई करते हैं कि कैसे हम अनुकूल हों उस चीज़ के, कंडीशन के, धीरे-धीरे करके हमें वो चीज़ें आ जाती हैं। तो ये थार्नडाइक का कहना था। अब इन्होंने किस पे प्रयोग किया था, तो बिल्ली के ऊपर प्रयोग किया था। क्या प्रयोग था वो देख लेते हैं। इस सिद्धांत का परीक्षण थार्नडाइक ने एक भूखी बिल्ली के ऊपर किया था, ठीक है, मतलब बिल्ली जो थी वो भूखी थी काफ़ी, उसे दो तीन दिन तक खाना नहीं दिया होगा। बिल्ली को पिंजरे में बंद कर दिया और पिंजरे के बाहर मांस का एक टुकड़ा रख दिया, ठीक है, या मांस का टुकड़ा होगा या मछली का टुकड़ा होगा, ठीक है। बिल्ली क्या कर रही है, बिल्ली के लिए भोजन जो है वो उद्दीपक का कार्य कर रहा है। अब मतलब बिल्ली उसे देख रही है, भूखी तो है ही, तो उसके मुंह में पानी आ रहा होगा। अब वो क्या है कि वो आकर्षित कर रहा है, जो मांस का टुकड़ा जो है वो उसे आकर्षित कर रहा है बिल्ली को बाहर आने के लिए, ठीक है, तो वो उद्दीपक का कार्य कर रहा है यहाँ पे। तो उद्दीपक के कारण बिल्ली जो है प्रतिक्रिया कर रही है। अब वो बहुत पंजे मार रही है इधर उधर इधर उधर कि कैसे भी करके निकले और उसे खा ले। बिल्ली ने अनेक प्रकार से बाहर निकलने का प्रयास किया और एक बार संयोगवश उसके पंजे से लीवर दब गया, ठीक है। तो लीवर एक उसमें लगा हुआ था पिंजरे में, जिस पर अगर पैर दब जाएगा या किसी से उसे दबा दोगे तो वो पिंजरा खुल जाता है, ठीक है। तो उसने कई तरीके से ट्राई किया, तो गलती से उसका पैर जो था या पंजा जो था वो लीवर के ऊपर पड़ गया, जिससे क्या हुआ, पिंजरा खुल गया और बिल्ली ने पिंजरे से निकलकर भोजन को खा लिया, ठीक है, क्योंकि भूखी थी तो भोजन खा लिया उसने। थार्नडाइक ने इस प्रयोग को बार बार दोहराया और देखा कि प्रत्येक बार बिल्ली ने बाहर निकलने में पिछली बार से कम समय लगाया। मतलब पहली बार जब उसने बंद किया था तो लगभग ऐसी उसने आधा घंटा ले लिया होगा। उसके बाद जब उसे दोबारा बंद किया तो उसने बीस मिनट लिए, उसका फिर से बंद किया तो उसने दस मिनट लिए होंगे, क्योंकि बिल्ली को भी धीरे धीरे मतलब वो भी सोच रही है ना कि कैसे कहाँ पे उसका पैर पड़ा था तो पिंजरा खुल गया, तो वो ट्राई करती रही, तो धीरे धीरे करके वो टाइम जो था वो कम होता जा रहा था। तो क्या है कि गलतियों से वो सीख रही थी, यही कहना चाह रहे हैं वो कि कुछ समय बाद बिल्ली जो है वो बिना किसी भूल के एक ही प्रयास में पिंजरे का दरवाज़ा खोलना सीख गई, ठीक है। तो लास्ट में क्या हुआ कि अब वो गलती कर ही नहीं रही थी, उसे पता था इस पर पैर मारेंगे तो वो खुल जाएगा, तो सीधा वो पैर मारती थी लीवर के ऊपर और वो खुल जाता था और खा के वो चली जाती थी। तो ये कहने वाले थे कौन, थार्नडाइक, कि बार बार हम गलतियां करते हैं और उन गलतियों से सीखते हैं चीज़ों को। इसलिए इस सिद्धांत का नाम क्या कहा गया है, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत कहा गया है, ठीक है। क्या कहते हैं, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत कहते हैं। और उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत कहते हैं। उद्दीपक क्या था इसमें, तो उद्दीपक मांस का टुकड़ा था। अनुक्रिया कौन कर रही थी, बिल्ली कर रही थी, इसलिए इसे उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं। और इसी को इंग्लिश में हम लोग एस आर थ्योरी भी कह देते हैं शॉर्ट में, ठीक है, स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी। तो ये सब इसी के नाम है। आवृत्ति का सिद्धांत भी इसे कहा जाता है। आवृत्ति का सिद्धांत क्यों कहते हैं, क्योंकि हम लोग बार बार वही चीज़ कर रहे हैं, ठीक है। बार बार वो बिल्ली क्या कर रही है, हाथ मार रही है, पंजे मार रही है कि कैसे भी करके लीवर में दब जाए और खुल जाए, ठीक है। तो वो ट्राई कर रही है, तो इसलिए आवृत्ति का सिद्धांत भी इसे कहा गया है। तो ये सारे इसी के नाम है।
अब इससे शैक्षिक उपयोगिता क्या मिलती है, मतलब शिक्षा में ये कैसे उपयोगी है ये सिद्धांत जो है। यह सिद्धांत अभ्यास की क्रिया पर आधारित है, जिसमें सीखा गया ज्ञान जो होता है वो स्थायी होता है। इस सिद्धांत गलती से मिले अनुभवों को अन्य परिस्थिति में लाभ उठाने में मदद करता है। ठीक है, तो अब हम शैक्षिक उपयोगिता देखें इस सिद्धांत की तो क्या है कि सिद्धांत जो है वो अभ्यास की क्रिया पर ज़्यादा फोकस करता है कि आप किसी चीज़ का जितना ज़्यादा अभ्यास करेंगे उतना आप अच्छे से सीखेंगे चीज़ों को, और जो सीखेंगे, जो ज्ञान आपको मिलेगा वो स्थायी होगा, वो आप हमेशा याद रखेंगे। और मान लीजिए ऐसी किसी और परिस्थिति में आपको डाल दिया जाए तो आपको पता है कि आपको कैसे बचना है, उस चीज़ से कैसे निकलना है। ठीक है, तो ये शैक्षिक उपयोगिता थी इस सिद्धांत की। तो ये था थार्नडाइक का प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, ये कंप्लीट होता है। अब हम पढ़ेंगे पावलोव का शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत। ठीक है, तो ये भी दो बार आ चुका है, 2018 में आया है, 20 में आया है, पावलोव का शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत। तो पावलोव ने शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत दिया था। अगर हम पावलोव की बात करें तो ये रूसी फिजियोलॉजिस्ट थे। ठीक है, कौन थे ये? तो रूसी फिजियोलॉजिस्ट थे या कह सकते हैं चिकित्सक थे। ये पहले नो, रूसी नोबेल पुरस्कार विजेता भी थे। ठीक है, मतलब रूस के ये पहले व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। ठीक है, तो पावलोव ने कौन सा सिद्धांत दिया? शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत दिया था। और ये एक रूसी फिजियोलॉजिस्ट थे। ये पहले रूसी नोबेल पुरस्कार विजेता भी थे जिन्हें 1904 में क्या हुआ था, नोबेल पुरस्कार मिला था। ठीक है, इनके सिद्धांतों के अन्य नाम देखें, जैसे हमने थार्नडाइक के अन्य नाम देखे थे, एसआर थ्योरी, आवृत्ति का सिद्धांत, ठीक है, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, ये सारे उसके नाम थे। तो वैसे ही शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत जो दिया था पावलोव ने, इसके भी कई सारे नाम थे। इसे हम लोग प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत भी कहते हैं, शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत भी कहते हैं, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं और अनुबंधन का सिद्धांत भी कहते हैं। ठीक है, तो अन्य नाम जरूर याद रखना कि अगर हो सकता है सीधा सीधा शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत ना आए, पूछ ले रहे कि अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया, तो वो पावलोव ने दिया था, या अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत किसने दिया, तो वो पावलोव ने दिया था। तो इसके अन्य नाम जो है वो याद करने जरूरी हैं। ठीक है, तो इसके प्रतिपादक कौन थे? पावलोव थे। किसके ऊपर प्रयोग किया था इन्होंने? तो कुत्ते के ऊपर प्रयोग किया था। तो एक नंबर में पूछेगा कि कुत्ते के ऊपर किस मनोवैज्ञानिक ने प्रयोग किया था, तो वो थे आपके पावलोव। ठीक है, तो पावलोव जो थे इन्होंने कुत्ते के ऊपर प्रयोग किया था। क्या था इनका प्रयोग? इस सिद्धांत के लिए पावलोव को 1904 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार मिला। ठीक है, तो नोबेल पुरस्कार इन्हें मिला था 1904 में, पहले रूसी व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। इस सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति में कुछ जन्मजात प्रतिक्रियाएं होती हैं जो कि किसी उपयुक्त उद्दीपक के सामने होने पर प्रकट हो जाती हैं। इन्होंने कहा कि हो सकता है कि मतलब जितने भी व्यक्ति हैं उनके अंदर जन्म से ही कुछ ना कुछ प्रतिक्रियाएं ऐसी होती हैं, रिस्पॉन्स ऐसे होते हैं जो किसी ना किसी उद्दीपक के सामने प्रकट हो जाते हैं। ठीक है, मतलब कुछ क्रियाएं ऐसी होती हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि मान लीजिए एक सही से उद्दीपक आ जाए उनके सामने तो वो जन्मजात चीज़ें वो अपने आप निकलनी निकलनी है, कितना भी आप रोकने की कोशिश करें वो निकल जाती हैं। ठीक है, तो ये बोला है पावलोव ने। अब इन्होंने प्रयोग किया था कुत्ते के ऊपर 2018, 19, 16, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया तो इंपॉर्टेंट है। ठीक है कि क्या प्रयोग किया था। तो पावलोव ने कुत्ते के ऊपर प्रयोग किया, उन्होंने कुत्ते की लार ग्रंथि का ऑपरेशन किया। ठीक है, इन्होंने कुत्ते का ही ऑपरेशन कर दिया था क्योंकि चिकित्सक थे तो कर सकते हैं। तो उन्होंने क्या किया, कुत्ते की लार ग्रंथि का ऑपरेशन किया और उस लार ग्रंथि को एक ट्यूब द्वारा कांच की बोतल से जोड़ दिया जिसमें लार को एकत्रित किया जा सकता है।
ठीक है, तो उन्होंने क्या किया था, पावलोव ने कुत्ते के ऊपर प्रयोग किया, उन उसकी जो लार ग्रंथि होती कुत्ते की, उसका ऑपरेशन कर दिया और उस लार ग्रंथि को क्या किया, एक ट्यूब द्वारा कांच की बोतल से जोड़ दिया। अब उसके जो भी लार निकलनी थी तो वो उस जो कांच की बोतल थी उसमें इकट्ठी हो जानी थी। ठीक है, तो ये था। इस प्रयोग की प्रक्रिया को तीन चरणों में समझा जा सकता है। ठीक है, इस प्रयोग को हम तीन चरणों में समझ सकते हैं, क्या क्या है वो देख लेते हैं। तो इन तीन चरणों में सबसे पहले हमने क्या किया, सर्वप्रथम जो पहला चरण था इसमें हमने क्या किया कि कुत्ते को खाना दिया। ठीक है, इसमें कुत्ते को खाना दिया जाता था और खाना देखते ही कुत्ते के मुंह में लार आना शुरू हो जाती थी। ठीक है, तो पहले चरण में हम क्या करते थे, कुत्ते को खाना देते थे और खाना जैसे ही वो देखता था तो उसके मुंह में जो है वो लार आनी शुरू हो जाती थी। तो ये पहला चरण था। दूसरे चरण में हमने क्या किया, दूसरे चरण में कुत्ते को घंटी बजाकर खाना दिया, फिर भी लार का स्राव हुआ। यहाँ घंटी जो है वो अस्वाभाविक या कृत्रिम उद्दीपक है। इस क्रिया को बार बार दोहराया गया। ठीक है, तो पहले चरण में तो हम कुत्ते को वो सीधा सीधा खाना दे देता था, ठीक है पावलोव, लेकिन दूसरे चरण में उसने क्या किया कि घंटी बजाकर खाना दिया। ठीक है, तो एक बार इस चीज़ को दोहराया, दो बार दोहराया, कई बार दोहराया। अब होता क्या था, जैसी घंटी वो सुनता था तो उसके मुंह में लार आनी शुरू हो जाती। लेकिन तीसरे में क्या हुआ, तीसरे चरण में, तीसरे चरण में खाली घंटी बजाएगी, ठीक है, केवल घंटी बजाएगी लेकिन खाना नहीं दिया गया। लेकिन फिर भी कुत्ते के मुंह में लार आनी शुरू होगी क्योंकि वो तो इसी आस में था कि खाना मिलेगा उसे। ठीक है, लेकिन घंटी बजाएगी लेकिन खाना उसे नहीं दिया गया। ठीक है, तो ये तीन चरण थे। अब देखिए लार ऐसे नहीं आती, ठीक है, इसने उन्होंने पहले क्या बताया था कि कुछ उद्दीपक ऐसे होते हैं, जन्मजात होते हैं, जो किसी खास चीज़ को देखकर ही रिस्पॉन्स देते हैं। तो ये क्या है कि लार ऐसे नहीं आती, जब तक हम लोग कुछ खाने पीने की चीज़ नहीं देखते तब तक हमारे मुंह में लार नहीं आती है। ठीक है, जब खाने की चीज़ देखते हैं, क्योंकि जन्मजात है ये चीज़ कि खाने की कोई चीज़ हम देखेंगे तो मुंह में लार आनी शुरू हो जाएगी, तो ये जन्मजात कारक है, तभी हम रिस्पॉन्स देना शुरू कर देते हैं। तो भाई कुत्ते के साथ था कि पहले हमने क्या किया था उसे, उसके साथ कि सीधा सीधा उसे पहले खाना दिया तो खाना देखते उसके मुंह में लार आ गई। दूसरी बार मैं क्या किया, घंटी बजा के खाना दिया, फिर भी उसके मुंह में लार आई। ठीक है, घंटी सुनता था फिर लार आने लग जाती थी। तीसरे चरण में क्या हुआ, सिर्फ हमने घंटी बजाई लेकिन खाना नहीं दिया, तो तब भी घंटी जैसी उसने सुनी तो घंटी सुनते ही उसके मुंह में लार आनी शुरू हो जाती है कि उसे लगता है कि अब तो खाना मिलेगा। ठीक है, तो ये तीन चरण थे। अब इसमें देखिए क्या क्या चीज़ें हैं। भोजन जो है यहाँ पर वो क्या है, स्वाभाविक उद्दीपक है। ठीक है, उद्दीपक ऐसा ही स्वाभाविक है क्योंकि इस उद्दीपक को देखकर कुछ ना कुछ तो रिस्पॉन्स देगा ही। ठीक है, ये उद्दीपक इसे देखकर लार आनी आनी है भोजन को देखकर, इसलिए ये स्वाभाविक उद्दीपक है। लेकिन लार आना क्या है यहाँ पर, तो लार भोजन को देखकर आती आती है, तो ये भी स्वाभाविक है, अनुक्रिया है। ठीक है, रिस्पॉन्स है। जब हम भोजन को देख रहे हैं, भोजन क्या है, उद्दीपक है, तो उसे देखकर जो हम रिस्पॉन्स देंगे तो वो स्वाभाविक ही होगा। तो लार आना भी यहाँ पे स्वाभाविक अनुक्रिया हो जाएगी। दूसरे चरण में हमने क्या किया, घंटे की आवाज़ दी और उसके साथ भोजन दिया। तो यहाँ पे जो घंटे की आवाज़ है वो क्या है, अस्वाभाविक उद्दीपक है। ठीक है, ऐसा होता तो नहीं है कि उसे देखकर कोई रिस्पॉन्स दे घंटे की आवाज़ सुन के, लेकिन वो रिस्पॉन्स देने लगा, तो ये अस्वाभाविक उद्दीपक है। और भोजन तो स्वाभाविक उद्दीपक था ही, और लार आना भी क्या था, स्वाभाविक अनुक्रिया थी, क्योंकि भोजन देखकर लार आएगी तो स्वाभाविक अनुक्रिया है। लेकिन तीसरे चरण में क्या हुआ कि घंटे की आवाज़ तो बजाई लेकिन हमने उसे खाना नहीं दिया।
ठीक है, तो घंटे की आवाज़ आना क्या है, अस्वाभाविक उद्दीपक है, क्योंकि इसे देखकर रिस्पॉन्स नहीं देना चाहिए कुत्ते को, ठीक है, नहीं देना चाहिए ना, तो ये अस्वाभाविक उद्दीपक हो जाएगा। लेकिन लार आ रही है उसके मन में, ये क्या है, ये स्वाभाविक अनुक्रिया है, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा है कि उसे भोजन मिलेगा, तो ये स्वाभाविक अनुक्रिया है, ठीक है। तो ये तीन चरण थे, इन्हें अच्छे से याद रख लेना कि तीन चरणों में ये जो प्रोसेस थी वो पूरी हुई थी। इस सिद्धांत के बारे में स्किनर का कथन है कि इस सिद्धांत में सीखने पर निम्न कारक प्रभाव डालते हैं, पहला प्रेरणा और दूसरा पुनरावृत्ति। तो स्किनर ने यही कहा कि प्रेरणा और पुनरावृत्ति है बहुत ज़्यादा इंपैक्ट डालती है इस चीज़ में, ठीक है। यही शैक्षिक महत्व में आ जाएगा कि अगर किसी बालक को आप बहुत ज़्यादा प्रेरित करते हैं किसी काम को करने के लिए, तो वो अपने आप वो उस चीज़ को करने लग जाता है। या आप क्या करें, एक काम को दोहराने को बोलें, बहुत बार बोलें, जैसे मम्मी है सुबह छः बजे उठाने को बोलती हैं, रोज़ उठने को बोलती हैं, ठीक है, धीरे धीरे करके रोज़ वो आवाज़ लगाती हैं, फिर आप बिना आवाज़ के भी उठना शुरू कर देते हैं, तो ये शैक्षिक महत्व आ जाएगा, ठीक है। तो ये टॉपिक जो है आपका यहीं पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे स्किनर का जो सिद्धांत है उसके बारे में, कोहलर का सिद्धांत है उसके बारे में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.